नमस्कार, मैं हूं Acharya Varsha Matta, tarot card reader और Reiki Grand Master. आज मैं फिर आई हूं अपने टैरो कार्ड्स के साथ आपकी सभी राशियों का हाल बताने के लिए। और आज हम बताएंगे छब्बीस अगस्त से एक सितंबर तक क्या कहते हैं आपके सितारे टैरो के अनुसार। और साथ ही हम आपको बताएंगे कि एंजल्स आपको क्या मैसेज देना चाहती हैं और साथ ही साथ एक टिप आप सभी के लिए। तो सबसे पहले लेते हैं मेष राशि को। मेष राशि वाले कुछ कामों को लेकर होपलेस दिखाई दे रहे हैं, मगर ये हफ्ता उनके लिए काफ़ी सारी आशा की किरण लेकर आ रहा है। तो थोड़ा सा ध्यान देना है उस आशा की किरण की तरफ, क्योंकि समय बदल रहा है और ढेर सारा प्रॉफिट आपके पास आने वाला है। एंजल्स आपके लिए मैसेज ला रहे हैं कि देखिए, एंजल्स भी आपके लिए सेम मैसेज लाए हैं कि जल्द ही आपके पास कोई बड़ी गुड न्यूज़ आ रही है। आपके लिए टिप ऑफ the week है कि अपने घर का नॉर्थ ईस्ट एरिया आप बिल्कुल क्लीन रखें और हो सके तो कुछ दिन वहाँ पर आप दिया या लाइट जलाए रखें। आपके लिए लकी कलर है ग्रीन। हमारी अगली राशि की ओर बढ़ते हैं, वृष राशि। वृष राशि वालों की भी समस्याओं का अंत होता हुआ और साथ ही साथ कोई नई बड़ी शुरुआत, कोई न्यू सनराइज उनकी लाइफ में आ रहा है। और साथ ही साथ जो लोग बहुत समय से किसी ट्रैवल का वेट कर रहे थे, उनके उस ट्रैवल के चांसेस भी बन रहे हैं। जो लोग कोई वाहन या प्रॉपर्टी खरीदने का वेट कर रहे थे, इस हफ्ते में उसकी भी संभावना बनती दिखाई दे रही है। एंजल्स आपके लिए मैसेज लाए हैं कि अपनी जिद पर अड़े रहें। यदि आप अपने सभी गानों को, कामों को, अपने सभी सपनों को आप पूरा होता हुआ देखना चाहते हैं। आपके लिए टिप ऑफ the week है कि आपकी जो भी समस्या है, जो भी प्रॉब्लम है, उसके लिए अब हाथ पैर मारना बंद करें और अपनी समस्या को यूनिवर्स के आगे या अपने ईस्ट के आगे आप समर्पित कर दें। आपके लिए लकी कलर है गोल्डन। हमारी तीसरी राशि की ओर बढ़ते हैं, मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों को अपने बड़ों की तरफ से कोई बड़ा गिफ्ट, कोई प्रॉपर्टी या कोई फाइनेंशियल हेल्प मिलने की संभावना बन रही है। और साथ ही साथ अपने वर्क एरिया में आसपास के लोगों से आपको सावधान रहना चाहिए। किसी पर अगर आप बहुत ब्लाइंड फेथ करके चल रहे हैं तो उनसे अवेयर हो जाएं, क्योंकि ये सप्ताह वो आपके लिए कोई गलत प्लान बना सकते हैं। एंजल्स आपके लिए मैसेज लेकर आए हैं कि खुशियां बाहर नहीं, अपने अंदर खोजने की कोशिश करें। अपने लोगों में आप खुशियां ढूंढेंगे तो आपको खुशियां सही और परफेक्ट वे में मिलेंगी। आपके लिए टिप ऑफ the week है कि घर से निकलने से पहले एक सौ आठ बार ओम का उच्चारण करके निकलें। आपके लिए लकी कलर है मैरून। हमारी अगली राशि की ओर बढ़ते हैं, कर्क राशि। कर्क राशि वालों को इस सप्ताह किसी भी तरह के झगड़े या डिस्प्यूट या आर्ग्यूमेंट से बचकर चलने की ज़रूरत है। साथ ही साथ कुछ कॉम्पिटिशन्स भी आपके सामने खड़े हो सकते हैं, मगर अपनी हिम्मत और पॉजिटिविटी से आप उन कॉम्पिटिशन से बहुत अच्छे से निकल भी जाएंगे और उस कंपटीशन में आप जीत भी ज़रूर हासिल करेंगे। और इसी के साथ दोस्तों के साथ भी आप बहुत अच्छा समय इस सप्ताह बिताने वाले हैं।
एंजल्स आपके लिए मैसेज लेकर आए हैं कि आपके सच्चे विश्वास और आपकी पॉजिटिविटी, आपकी आशाएं आपके लिए बहुत अच्छा रिजल्ट या जीत की खुशी लेकर आ रही है। आपके लिए टिप ऑफ the week है कि अपने घर के नॉर्थ ईस्ट एरिया में अगरबत्ती जलाएं या फिर परफ्यूम का छिड़काव कर दें। और आपके लिए लकी कलर है ब्राउन। हमारी पांचवी राशि की ओर बढ़ते हैं, सिंह राशि। सिंह राशि वाले अपनी फैमिली के साथ ये सप्ताह बहुत हंसी खुशी, बहुत इंजॉयमेंट या सेलिब्रेशन के साथ बिताने वाले हैं। मगर साथ ही साथ अगर कोई इन्वेस्टमेंट का आप प्लान किए हुए बैठे हैं तो इस सप्ताह उस इन्वेस्टमेंट के बारे में एक बार फिर से सोच समझ लें या उसको देख परख लें, तभी स्टेप लें। आपके लिए एंजल्स ये मैसेज लेकर आए हैं कि आपका फैसला बिल्कुल सही है, अपना कॉन्फिडेंस बनाए रखें और कॉन्फिडेंस के बलबूते पर ही आगे बढ़ें। आपके लिए टिप ऑफ the week है कि अपने वर्क एरिया का साउथ एरिया जो है उसे आप क्लीन करें, वहाँ पर एक रेड कलर का बल्ब जला दें और उसको आप हमेशा जलता हुआ छोड़ दें। आपके लिए लकी कलर है स्काई ब्लू। हमारी अगली राशि की ओर बढ़ते हैं, कन्या राशि। कन्या राशि वाले अपने प्लान्स पर इस हफ्ते में काम करने वाले हैं। काफ़ी समय से आप प्लान्स बना रहे थे मगर स्टेप लेने से हिचक रहे थे, तो ये सप्ताह आपके उन प्लान्स पर काम करने के लिए आ रहा है। थोड़ी सी चैलेंज आपके सामने खड़ा होगा मगर उस चैलेंज से आपको घबराना नहीं है और बिल्कुल पॉजिटिव होके, कॉन्फिडेंट होके उस प्लान के साथ आप आगे बढ़ जाएं। एंजल्स आपके लिए मैसेज लाए हैं कि आप जल्दी ही अपनी सभी बाधाओं को पार करने वाले हैं। आपके लिए टिप ऑफ the week है कि इस हफ्ते आप ब्लैक कलर के कपड़े अवॉइड करें और आपके लिए लकी कलर है येलो। हमारी अगली राशि की ओर बढ़ते हैं, तुला राशि। तुला राशि वाले बहुत सोच समझ के, बहुत तरीके से, बहुत प्लान के साथ और अपने बड़ों की इच्छा का मान रखते हुए कोई नए काम में हाथ डालने वाले हैं। बिल्कुल डालें और साथ ही साथ आपके बड़ों ने आपको जो भी सजेशंस दिए हैं, जो भी सुझाव दिए हैं, उनको अगर आप मानकर चलें तो ये प्लान आपका ज़रूर सक्सेसफुल होगा। बहुत सारे सरप्राइजेस भी इस हफ्ते में आपके सामने आने वाले हैं। एंजल्स आपसे ये कहना चाहती हैं कि सावधान रहें, सुने, कोई नई जानकारी, कोई नई इन्फॉर्मेशन भी आपको मिलने वाली है और उस इन्फॉर्मेशन का आप फ़ायदा ज़रूर लें। आपके लिए टिप ऑफ the week है कि शाम को अपने घर में रोज़ तेल का दिया आपको पूरे हफ्ते तक जलाना है और आपके लिए लकी कलर है येलो। हमारी अगली राशि की ओर बढ़ते हैं, वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले बहुत सारी बाधाओं की वजह से ये हफ्ता थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट महसूस कर सकते हैं। उनको लगेगा मैं जो भी काम कर रहा हूँ सब में गड़बड़ होती जा रही है। तो थोड़ा सा ठहरें, इंतज़ार करें सही समय के आने का और किसी भी काम में हाय तौबा न मचाते हुए ये सप्ताह आप सिर्फ सोचें और उस प्रॉब्लम से निकल निकलने के लिए रास्ता ढूंढें। एंजल्स आपके लिए मैसेज ला रहे हैं कि अपने पूर्वाभास के आधार पर ही कोई निर्णय आपको लेना है। आपके लिए टिप ऑफ the week है कि इस सप्ताह आप जानवरों की सेवा करें, स्ट्रीट डॉग्स को आप खिलाएं पिलाएं, उनको खुश करें। और आपके लिए लकी कलर है सी ग्रीन। हमारी अगली राशि की ओर बढ़ते हैं, धनु राशि। धनु राशि वाले काम के ओवरलोड की वजह से बहुत स्ट्रेस, बहुत थका हुआ महसूस कर सकते हैं, मगर साथ ही साथ वो अपने इस काम के ओवरलोड को बहुत इंजॉय करते हुए अपनी मंजिल की ओर लगातार बढ़ते रहेंगे। कहीं पर भी कोई रुकावट इनके इस काम में नहीं आने वाली है और साथ ही साथ अपने कॉन्फिडेंस को भी वो और ऊंचाई पर जाता हुआ देखेंगे। एंजल्स आपके लिए मैसेज ला रहे हैं कि आपके लिए सरप्राइजेस का समय आ गया है, आपकी लाइफ के नए पन्ने खुलने वाले हैं और बहुत सारी खुशखबरियां आपकी लाइफ में आने वाली हैं। आपके लिए टिप ऑफ the week है कि मेडिटेशन करें, यही आपको आपके स्ट्रेस से निजात दिलाएगा। और आपके लिए लकी कलर है मोरपंखी। हमारी अगली राशि की ओर देखते हैं, मकर राशि। मकर राशि वालों को अपने आसपास के लोगों से थोड़ा सा सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि कहीं पर कोई प्लान तो बन ही रहा है आपको नुकसान पहुंचाने का। और साथ ही साथ आपके लिए फाइनेंशियल वे में कोई बड़ी हेल्प आने वाली है और आपके जो पास के इन्वेस्टमेंट्स हैं, भले ही वो आपने अपने टैलेंट्स पर किए हों, अपनी नॉलेज पर किए हों या अपने फाइनेंस पे किए हों, उनका फ़ायदा भी आज आप इस सप्ताह में उठा सकते हैं। एंजल्स आपके लिए मैसेज लेकर आए हैं कि जिन्होंने भी आपके साथ कुछ भी अच्छा किया है, भले ही छोटी सी हेल्प आपकी की है, उनको थोड़ी सी तारीफ भी कर दें, क्योंकि वो आपकी तरफ तारीफ की नज़रों से देख रहे हैं। आपके लिए टिप ऑफ the week है कि ध्यान लगाएं, अपने मन को शांत करें और बिना हाइपर हुए अपने कामों को अंजाम दें। आपके लिए लकी कलर है गोल्डन। कुंभ राशि की ओर बढ़ते हैं। कुंभ राशि वालों के लिए ये सप्ताह किसी से मिलने का दिखाई दे रहा है। जो लोग बहुत समय से अपनी शादी या सगाई का वेट कर रहे थे, उनको वो भी तय होती हुई दिखाई देगी। और साथ ही साथ अपनी फैमिली से वो इस सप्ताह में थोड़ा सा डिटैच या परेशान सा महसूस अपने आप को कर सकते हैं। तो इस डिटैचमेंट से निकले, आराम से बैठे, ध्यान लगाएं और उसके बाद अपने आप को बैलेंस करके अपने परिवार को भी समय दें।
एंजल्स आपके लिए मैसेज ला रहे हैं कि अपने सभी कंफ्यूजन्स को दूर करें। बहुत सारे कंफ्यूजन, बहुत सारी उथल पुथल आपके दिमाग में चल सकती है इस सप्ताह में, तो कंफ्यूजन्स को दूर करें और सही तरीके से फैसला लें। आपके लिए टिप ऑफ the week है कि जब आपको लगता है कि आपको एंग्जाइटी अटैक्स हो रहे हैं तो अपनी सांसों पर आप ध्यान देना शुरू करें, आप उस एंग्जाइटी से निकल जाएंगे। और आपके लिए लकी कलर है वॉयलेट, इसको अपने आसपास रखें, ये भी आपको आपकी एंग्जाइटी से बाहर निकालेगा। अगली राशि की ओर बढ़ते हैं जो कि आखिरी राशि है मीन राशि, और सबसे ज़्यादा वेट मीन राशि वालों को करना पड़ता है, तो उनके लिए बहुत अच्छे कार्ड्स आए हैं। मगर साथ ही साथ मीन राशि वालों को बहुत पेशेंस रखने की ज़रूरत दे रहा है ये सप्ताह। बहुत ज़्यादा पेशेंस, बहुत ज़्यादा सब्र के साथ आपको अपने प्लान्स पर काम करना है और आप अपनी सक्सेस की तरफ सब्र के साथ ही आगे बढ़ेंगे। एंजल्स आपके लिए मैसेज लाए हैं कि आपके हर सवाल का जवाब आप अपने अंदर ढूंढने की कोशिश करें, आपको आपके हर सवाल का जवाब मिल जाएगा। आपके लिए टिप ऑफ the week है कि कुछ समय अकेले में, जंगलों में या कहीं नेचर के बीच में आप बिताएं और अपने सवालों के जवाब ढूंढें। आपके लिए लकी कलर है ब्लू। और इसी के साथ एक टिप ऑफ the week आप सभी के लिए, बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं जो फाइनेंशियली बहुत परेशान होते हैं, वेल्दी नहीं हो पाते या फिर कमाई बहुत अच्छी है मगर सेविंग्स नहीं हो पाती। अगर सेविंग्स होती हैं तो वो एक झटके में बाहर निकल जाती हैं किसी परेशानी में। तो ऐसे सभी लोगों के लिए एक टिप है जो कि आप सभी अपना सकते हैं। पायराइट नाम से नाम से एक क्रिस्टल आता है, एक स्टोन आता है, आप उसे किसी भी फॉर्म में हर वक्त अपने पास रखें। आप चाहें तो उसे पहन सकते हैं या अपनी पॉकेट में रख सकते हैं। अगर आप बिजनेस में हैं तो अपने गले में भी आप उसे रख सकते हैं। आपको बहुत जल्दी उसका ढेर सारा फ़ायदा नज़र आएगा। और इसी के साथ मैं Acharya Varsha Matta आपसे विदा लेती हूँ। अगले सप्ताह फिर आएंगे सारी राशियों का हाल बताने और आपके लिए छोटे छोटे टिप्स लेकर। हमें बहुत ज़्यादा इंतज़ार रहता है कमेंट सेक्शन में आपके सवालों का, आपके एप्रिसिएशन का, तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में जाइए और अपने सवाल उसमें लिख डालिए, आपको जल्दी से जल्दी जवाब देने की कोशिश की जाएगी।